नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको बताने वाला हूं आप जो है upstox पे कैसे अपने नॉमिनी को अपडेट करोगे। यहाँ पे एक चीज ध्यान रख लेना, जो भी आपका CDSL का डीमैट अकाउंट है वहाँ पे नॉमिनी अपडेट करने में दिक्कत हो रही है, तो चाहे वो पेटीएम मनी का हो, चाहे वो आपका upstox का हो, चाहे वो आपका काइट का हो, जीरोधा का हो, चाहे वो ग्रो का हो, चाहे वो एंजल वन का हो। एंजल वन में तो मैंने बता रखा है कैसे करना है, ग्रो में, काइट में और यहाँ पे पेटीएम मनी में आप जो है ये आपका ऑनलाइन प्रोसीजर जो है नहीं हो रहा है CDSL से, वहाँ पे एरर आ रहा है। तो जो भी आपका प्रोसीजर है काइट का, ग्रो का, पेटीएम मनी का थ्रू वेबसाइट, वही आप करें, आपका हो जाएगा। यहाँ पे मैं upstox से बता रहा हूँ आपको कैसे करना है। जो भी आपका upstox ऐप है ये आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे इसके बाद माई अकाउंट का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखो माई नॉमिनीज का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और देखना है कि आपका नॉमिनी जो अपडेट है या नहीं है। अगर नहीं है तो आपको अपडेट करना होगा, ये सभी का रूल है, नहीं तो आपको थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो है आपका अकाउंट जो है फ्रीज हो जाएगा, आप कुछ भी बाई सेल नहीं कर सकते। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे देखो आपको जो है नो नॉमिनी जो है मेरा अपडेट है, तो मुझे भी नॉमिनी अपडेट करना होगा। तो यहाँ पे क्या करना है, ऐड नॉमिनी का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक कर देना। इसके बाद नॉमिनी का first name, last name, relationship. एक सवाल आया हुआ था मुझे, सर रिलेशनशिप जो है मैं अपना पुट करूं या नॉमिनी का पुट करूं? ध्यान रखना, मतलब मान लो मैंने फादर का नाम लिखा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, तो यहाँ पे रिलेशनशिप में जो है वो सन नहीं होगा, फादर होंगे। यहाँ पे फिर नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ पुट करना है, खुद का डेट ऑफ बर्थ मत पुट करना। यहाँ पे नॉमिनी का पैन नंबर पुट करना है, नॉमिनी का एड्रेस पुट करना है और यहाँ पे नॉमिनी का पिन कोड पुट करना है एड्रेस का। सब कुछ पुट करने के बाद जो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक कर देना। यहाँ पे देखो मैंने नॉमिनी का first name, last name put कर दिया और नॉमिनी मेरी क्या लगती है वो पुट करना है आपको, आप नॉमिनी क्या लगते हो वो पुट नहीं करना। इसके बाद जो है नॉमिनी का जो भी डिटेल्स है फिल कर दो और यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक कर दो। यहाँ पे देखो आपका नॉमिनी जो है ऐड हो चुका है और यहाँ पे मान लो अगर आपको नॉमिनी दो या तीन ऐड करने हैं तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन नहीं दिख रहा, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखे तो आप ऐड कर सकते हो, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पे नॉमिनी शेयर परसेंटेज जो है वो हंड्रेड से ऊपर नहीं होना चाहिए, ये चीज आपको ध्यान रखना होगा। एक नॉमिनी है तो हंड्रेड परसेंट, दो नॉमिनी है तो फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट या फिर जो भी परसेंटेज आप पुट करो हंड्रेड से ऊपर नहीं होना चाहिए। ये आपका हो गया। यहाँ पे मैं कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे जो है upstox ने एक चीज अच्छा किया है, यहाँ पे जो आपका ओटीपी आएगा, जो भी आपका रजिस्टर्ड मेल आईडी है upstox के साथ और आपका मोबाइल नंबर है उस पर आने वाला है। फिलहाल आपका जो CDSL का इशू चल रहा है उस पर आपको आधार नंबर वाले पे ओटीपी नहीं आएगा। तो जो भी ब्रोकर हैं वो आपको ये तरीका अपना रहे हैं कि जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है और मोबाइल नंबर है उस पर आपको ओटीपी सेंड कर देंगे। वो ओटीपी आप यहाँ पे पुट कर लेना और सबमिट का ऑप्शन पे क्लिक कर दो आप। यहाँ पे देखो request to add nominee is successfully submitted मैंने कर दिया है। Your request is under review, it is usually takes one to two working days के अंदर जो है मेरा नॉमिनी जो है upstox में आपका अपडेट हो जाएगा। अगर मान लो सक्सेसफुली अपडेट हो गया तो आपको मैसेज चला आएगा और मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे अकाउंट एक्टिव रहेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद भी। सिंपल आपको यही प्रोसीजर आपको करना है। अगर CDSL आधार कार्ड पे ई साइन नहीं ले रहा है। आने वाले टाइम में जो है सारे ब्रोकर जो है आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड कर देंगे कि जो आपका ओटीपी है आपके ईमेल आईडी पे और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जाएगा, वहां से वेरीफाई कर देना और ऐसे जो है अपना नॉमिनी ऐड कर लेना अपने ब्रोकर में, काम आपका खत्म हो जाएगा। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।